तो हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है right to Know के इस नई वीडियो में। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एम्प्लॉयर के ESIC portal के बारे में, आज जहां पर आज हम जानेंगे कि कैसे आप एम्प्लॉय के medical certificate को आप आसान तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं और जानेंगे बहुत कुछ। लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों ने चैनल को करना है सब्सक्राइब और वीडियो को करना है लाइक। तो चलिए अभी चलते हैं एम्प्लॉयर के पोर्टल पर और लॉगिन करते हैं। यहाँ पर यूज़र आईडी, पासवर्ड और कैप्चा हमेशा की तरह जो हम यहाँ पर डालेंगे और लॉगिन करेंगे। और लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक मेन पेज ओपन हो जाता है। मेन पेज ओपन हो जाने के बाद यहाँ पर हम जाएंगे एम्प्लॉय वाले सेक्शन में, जो आप मिड में देख सकते हैं। और यहाँ पर न्यू ऑप्शन जो है, वैसे इस ऑप्शन के बारे में मैं आपको प्रीवियस वीडियो में भी बता चुका हूँ कि कैसे हम एम्प्लॉय को जो है medical certificate यहाँ से ऑप्शन को हम यूज़ करके देख सकते हैं। लेकिन आज मैं आपको यहाँ पर डाउनलोड करके दिखाऊंगा कि किस अकॉर्डिंग, क्योंकि काफ़ी लोग कह रहे थे कि यहाँ पर जो है medical certificate जो है वो डाउनलोड नहीं होता है। यहाँ पर आप जैसे ही इस ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक करते हैं, आपके सामने एक अनदर पेज ओपन होएगा, जहाँ पर आपको इंश्योरेंस नंबर डालना होगा उस एम्प्लॉय का जिसका आप यहाँ पर medical certificate देखना चाहते हैं। और ध्यान रखिएगा उसका मेडिकल हिस्ट्री भी होनी चाहिए, ताकि तभी आप यहाँ पर उसका सर्टिफिकेट देख पाएंगे। तो चलिए अभी यहाँ पर हमने डाला है इंश्योरेंस नंबर और उसको करेंगे सबमिट। तो यहाँ पर सबमिट आप जैसे ही करते हैं, आपके सामने एक पेज ओपन होएगा, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीरियल नंबर दिखा रहा है उस पर्टिकुलर इंश्योरेंस पर्सन का, जहाँ पर उसको डेट ऑफ इशू जो है सर्टिफिकेट कब उसको इशू किया गया था, उसका आईपी नेम यानी उसका नाम क्या है और किस डेट से किस डेट के बीच में उसको medical certificate जो है इशू किया गया था, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। और उसी फॉर्मेट को आप यहाँ पर व्यू पीडीएफ का भी ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर आप पीडीएफ फॉर्मेट्स को उसके medical certificate की डिटेल के आप, आप आसानी से जो है देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं और उसका प्रिंट भी निकाल सकते हैं। तो देख सकते हैं आप यहाँ पर इस अकॉर्डिंग जो है ये पेज यहाँ पर उस पर्टिकुलर एम्प्लॉय का डाउनलोड हो जाता है, जहाँ पर आप देखेंगे कि वहाँ पर पर्टिकुलर एम्प्लॉय का नेम और उसका सन ऑफ इंश्योरेंस नंबर और किस डेट से उसने जो है आ, मेडिकल जो है वो सर्टिफिकेट लिया था। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर आप आसानी तरीके से यहाँ पर इसको देख सकते हैं। और जो भी पीडीएफ आप डाउनलोड करेंगे इसके लिए किसी भी सिग्नेचर की रिक्वायरमेंट नहीं होती है, क्योंकि ये कंप्यूटर जनरेटेड है। तो इसका अपने लोगों ने ध्यान रखना है। और आप इस पेज को जैसे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि this is a system generated certificate and does not require signature, यानी कि यहाँ पर साफ-साफ लिखा गया है कि ये सिस्टम जनरेटेड जो है medical certificate है और आप इसके लिए किसी भी सिग्नेचर की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो दोस्तों आप इसी तरीके से medical certificate किसी भी एम्प्लॉय का चेक कर सकते हैं और ध्यान रखिएगा, लेकिन उसका कोई भी मेडिकल हिस्ट्री होनी चाहिए, तभी आप यहाँ पर उस एम्प्लॉय का चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी लोगों को ये medical certificate किसी भी एम्प्लॉय का कैसे डाउनलोड करना ये आ गया होगा। और।
इसके रिलेटेड आपकी अगर कुछ भी क्वेरी होती है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।